Hello friend, now you are watching Target with HIMANSHU. उनहत्तर हज़ार कट ऑफ मामले की सुनवाई इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में 18 को होनी है। उसके पहले ही बीएड को लेकर 17 फरवरी को डबल बेंच में केस लिस्ट करवा दिया गया है। ये आज केस नहीं किया गया था, केस पहले ही भी किया गया था और वह केस कनेक्ट कराया गया था स्पेशल अपील एक सौ छप्पन के साथ, लेकिन बाद में जज साहब ने उस मैटर को डिटैग कर दिया था क्योंकि उसमें अलग प्रेयर की गई थी और तब से वह केस अनलिस्टेड था। उसके बाद अब वकील को 500 या हज़ार रुपये देकर दोबारा से जो एप्लीकेशन की फ़ीस होती है, लिस्ट करवाने का चार्ज देकर दोबारा से लिस्ट करवा दिया गया है, जिसमें एनसीटीई के रूल 28 जून 2018 को चैलेंज किया गया है और उसमें बीएड को प्राथमिक में एंट्री जो दी गई है उसको पूरे के पूरे उस भारत के राजपत्र को चैलेंज किया गया है, जिसकी सुनवाई कल 17 फरवरी को इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में होना है। इसको लेकर आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, इसमें एनसीटीई प्रॉपर आंसर देगी और उसके बाद उसमें मैटर का क्या होगा वो आप अच्छे से जानते हैं। कल क्या होगा मैं आपको बता रहा हूँ, आप नोट कर लीजिएगा। अगर आपको डाउट होगा या गलत साबित हो जाएगा तो फिर आके मुझे बताइएगा। पाँच मिनट या दस मिनट की सुनवाई इनके वकील को कोर्ट पहली बार सुनेगी, उसके बाद भी लगभग दो हफ्ते का, चार हफ्ते का या दो महीने, चार हफ्ते या दो हफ्ते के बाद का जवाब देने के लिए कोर्ट बोलेगा कि भाई आके कोई जवाब दाखिल करो और उससे बढ़कर कुछ नहीं होगा। लेकिन ये क्या करेंगे वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। ये बहुत खतरनाक तरीके से पोस्ट डालेंगे जिसमें साफ कहेंगे कि बीएड पर मामले पर बहुत ज़बरदस्त सुनवाई हुई और जिस पर जज साहब पूरी तरह से सहमत भी दिखे और उसके बाद नोटिस भेज दिया गया है और इन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप भी बना लिया है बीएड को बाहर करने को लेकर। उसमें हर अभ्यर्थी जो इस, इस इंटेंशन से जो फेल हो गया होगा बेचारा, जो नब्बे सत्तानवे बार पास नहीं होगा, वो इनके ग्रुप में जाकर जुड़ेगा और ये एक एक से अपना खाता नंबर ग्रुप में ऐड करेंगे और उसके बाद एक एक से पैसे मांगेंगे, पाँच सौ, एक हज़ार, पंद्रह सौ, जितना वसूल सके वसूलेंगे और कमाते रहेंगे। यह एक हकीकत है, सच है, जो आपको समझ लेना चाहिए। बाकी क्या होगा उसको लेकर आप चिंता ना करें, ठीक है। मैं देख रहा हूँ कुछ लोग कल परसों से ही व्हाट्सएप ग्रुप भी बना रखे होंगे, मुझे पूरा यकीन है, बना भी है, इन्फॉर्मेशन भी है, और उसमें बाकायदा बीएड के नाम से लड़कों से पैसा मांगा जाएगा बीएड को बाहर करने को लेकर, तो और उसमें अधिक मात्रा में पैसा अपने पास रखा जाएगा। ये ऐसे बैक बैक बेंचर होते हैं ना, जो हर परीक्षा में आप लोगों ने हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन भी किया होगा, तो उसमें कुछ एकदम जिसको आपने बोला होगा गधा टाइप का लोग होते हैं। तो मैं कुछ समाज में ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब ही नहीं होता, आपके साथ भी रहे होंगे, कुछ नहीं आता रहा होगा, किसी तरह पास हो रहे होंगे नकल मार कर, साल भर में आधा दिन तो स्कूल ही नहीं आते हैं, आधे दिन आते हैं तो लंच के बाद से भाग जाते हैं। तो कुछ वो वाले टाइप के लड़के जो होते हैं ना, उनका काम ही यही होता है कि वो स्वयं न तो आगे बढ़ सकते हैं न तो दूसरे को आगे बढ़ना देना चाहते हैं। वो अगर आप उनकी संगत में रहे होंगे तो वो आपको भी दो चार बार स्कूल से इंटरवल के बाद लेके भाग ही गए होंगे, चल भाई चल घूमने चलते हैं। तो वो उनकी कहानी है और कोई बात नहीं है। जो बढ़ जो बाकी जो पढ़कर लिख कर मेहनत करके नब्बे सत्तानवे से ऊपर लाया है उसको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए आप परेशान ना हुआ करिए। ये कोर्ट केस इन्फॉर्मेशन है जिसमें आप देख सकते हैं रिस्पोंडेंट हैं National Council for Teachers Education N C T state of UP, secretary civil secretary civil secretaryist और डायरेक्टर बेसिक एजुकेशन वगैरह वगैरह, सभी लोग रिस्पोंडेंट बनाए गए हैं। और इसमें सीधे सीधे जो प्रेयर की गई उसको भी पढ़ लीजिए, to quash and set aside the notification. भाई क्वैश करना है, सेट असाइड कर देना है 28 जून 2018 के राजपत्र को, जो कि एन सी टी ई के द्वारा जारी किया गया है, annexure one to the writ petition. और सबसे बड़ी बात कि भाई उनहत्तर हज़ार पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, तो भाई उनहत्तर हज़ार वाले जान जाएं कि जिस दिन आपने परीक्षा दिया था उस दिन उस दिन 28 जून 2018 का राजपत्र पूरे भारत में मान्य था। जिस दिन आपने उनहत्तर हज़ार परीक्षा दी और उत्तर प्रदेश राज्य की बेसिक सेवा नियमावली में भी 28 जून 2018 के अनुसार योग्यता वाले मान्य हैं। तो अब आपको उनहत्तर हज़ार से तो कोई बाहर नहीं कर सकता। एक जाके डायरी में नोट कर लीजिएगा अगर आपको मेरी बातों का यकीन नहीं होगा तो, ठीक है। तो आपको यकीन दिला रहा हूँ अपने मतलब चैनल के माध्यम से कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। मैंने पहले भी बता दिया इनका उद्देश्य क्या है, व्हाट्सएप ग्रुप बनाएंगे, पैसा कमाएंगे, यही काम इनका कर रहा गया। क्योंकि और जब तक उनहत्तर हज़ार फंसी रहेगी तब तक ये तमाम प्रकार से केस करेंगे और आपको आपके मतलब उन फेलियर्स को लूटते रहेंगे और आप परेशान होते रहेंगे। लेकिन आप अपने आप को इन सारी चीज़ों से दूर करिए, अवॉइड करिए। अट्ठारह को आपकी असली सुनवाई होनी है। कोर्ट नंबर एक में विरोधी के अधिवक्ता मिश्रा जी का आर्गुमेंट कंप्लीट होगा, एच एन सिंह साहब आएंगे, बोलेंगे, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसमें क्या होगा उस पर भी हमें हमारी नज़र बनी रहेगी। और कल पाँच मिनट की सुनवाई और उसके बाद दो महीने की डेट या एक महीने की डेट मिलेगी, यही होना है कल, ठीक है। तो मिलते हैं और इन्फॉर्मेशन के साथ, फिर चैनल पर बने रहिएगा, छोड़ के मत जाइएगा। Thank you.